कि आपकी एज ये है, मतलब आप 26 साल के हैं। जैसे मैंने अभी एक कैंडिडेट का चेक किया है तो उसका एज कितना है, 26 साल और 6 मंथ। मान लीजिए अगर ये एससी कैटेगरी से है तो ये फॉर्म को अप्लाई कर सकता है। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका CHIRAG CLASSES के ऑनलाइन यूट्यूब चैनल के ऊपर। तो फ्रेंड्स कैसे हो आप लोग? I hope आप सब बढ़िया होंगे। तो फ्रेंड्स आज का ये वीडियो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं SSC GD भर्ती 2024-25, मतलब जो नई वाली vacancy है इसमें एज की गणना किस प्रकार की जाएगी, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे कमेंट आते हैं कि सर हमारा ये एज ये है, क्या हम इसको इसके फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। ठीक है, तो आज आपके जितने भी डाउट है वो मैं इस वीडियो के अंदर क्लियर करने वाला हूं और आपको ये भी बताऊंगा कि किस प्रकार आप खुद अपना एज चेक कर सकते हैं कि आप अपना फॉर्म अप्लाई कर पाओगे या नहीं कर पाओगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि भर्ती से संबंधित नई नई जानकारी आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं और बात करते हैं आपकी भर्ती के बारे में। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता देता हूं, अगर आप भी SSC GD भर्ती 2024-25 अगर नई वाली vacancy की यहाँ पर तैयारी में लगे हुए हैं तो यहाँ पर किरण पब्लिकेशन की बेस्ट बुक मार्केट के अंदर आ चुकी है चारों सब्जेक्ट के लिए। यहाँ पर देख सकते हैं हिंदी, गणित और सामान्य ज्ञान। प्रत्येक बुक के अंदर आपको 2013 से लेकर 2024 तक के पुराने परीक्षाओं के जितने भी सवाल पूछे गए वो सवाल इसके अंदर आपको देखने को मिल जाएंगे। और प्रत्येक बुक आपकी TCS pattern के ऊपर आधारित है। अगर हिंदी की बुक की बात करें तो इसके अंदर 2190 प्लस ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन मिलेंगे विथ सॉल्यूशन के साथ। अगर बात करें यहाँ पर गणित की बुक की तो यहाँ पर 2200 प्लस ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन मिलेंगे विथ सॉल्यूशन के साथ। अगर बात करें सामान्य ज्ञान की बुक के बारे में तो इसके अंदर 2190 प्लस ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन मिलेंगे विथ सॉल्यूशन के साथ। और इस बुक के अंदर आपको फ्री के अंदर स्केच कार्ड भी देखने को मिल जाएगा। यहां पर स्केच कार्ड से फायदा क्या होगा कि आप फ्री के अंदर मॉक टेस्ट लगा पाओगे। ठीक है, तो यहां पर आगे बढ़ते हैं और इस बुक की मैं आपको खास चीज बता देता हूं, अगर आप इनसे तैयारी करते हैं तो आपको क्या फायदा मिलने वाला है। तो सभी बुक में एक ही खास चीज है, मैं आपको एक बार मैथ वाली बुक के बारे में बता देता हूं। यहां पर आप देख सकते हैं, अगर आप मैथ की बुक परचेज करते हैं तो मैथ का चैप्टर वाइज आप तैयारी कर सकते हैं, मतलब जितने भी टॉपिक है उनकी चैप्टर वाइज यहां पर आप तैयारी कर सकते हैं। ठीक है, इस पुस्तक में टोटल 19 चैप्टर आपको देखने को मिल जाएंगे। सभी मैथ के टॉपिक आपको इसके अंदर दिए गए हैं और यहाँ पर टोटल आपको 2200 प्लस ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन मिलेंगे TCS pattern के ऊपर। ठीक है, इसके बाद में केवल इस बुक से आपको कांस्टेबल जीडी के ही प्रश्न देखने को मिलेंगे। मतलब ऐसा नहीं है कि बुक आपकी जीडी की है और उसके अंदर आपके सीजीएल के सवाल डाले गए हैं या सीएचएसएल के डाले गए हैं, बिल्कुल ऐसा नहीं होगा। यहाँ पर ये जीडी की बुक रहने वाली है। ठीक है, ये बुक मात्र आपको 125 रुपए के अंदर मार्केट के अंदर मिल जाएगी। तो अगर आप इन बुक को परचेज करते हैं तो आपका सिलेक्शन कोई नहीं रोक पाएगा। इन सभी बुक का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां से जाके आप इनको परचेज कर सकते हैं और अपनी तैयारी को और भी ज्यादा बेहतर बना सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं। अब यहां पर फ्रेंड्स बात करते हैं कि आपकी जो SSC GD भर्ती 2024-25 मतलब जो नई वाली vacancy है इसके अंदर एज की गणना किस प्रकार की जाएगी। तो फ्रेंड्स कुछ दिन पहले मैंने ही एक वीडियो बनाकर आपको बताया था कि अगर कोई भी vacancy जुलाई अगस्त के अंदर आती है तो एज की गणना 1 अगस्त 2024 से की जाएगी। ठीक है, लेकिन अभी क्या है, इस vacancy को सितंबर के अंदर डाल दिया गया है, मतलब 5 सितंबर को आपका notification आएगा। तो अब अब आपका जो एज की गणना है वो मैं आपको बता देता हूं, 1 जनवरी 2025 से आपकी एज की गणना की जाएगी, ठीक है। लगभग चांस है 1 जनवरी 2025। अब यहां पर फ्रेंड्स मैं आपको बता देता हूं यहां पर कौन कौन को, मतलब किस किस कैंडिडेट को कितना यहां पर एज में रिलैक्सेशन देखने को मिलेगा। तो यह है आपका ऑफिशियल नोटिफिकेशन। इसके अंदर आप देख सकते हैं SC ST को 5 साल की एज में छूट मिलने वाली है। इसके बाद में OBC को 3 साल की छूट और एक्स सर्विसमैन को भी यहाँ पर 3 साल की छूट, और जितने भी दंगा पीड़ित क्षेत्र है उनको भी यहाँ पर 5 साल 8 साल, ये आप देख सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर फ्रेंड्स मैं आपको बता देता हूं कौन कौन कैंडिडेट 2025 का फॉर्म भर सकते हैं। तो जिनकी एज यहां पर आप देख सकते हैं 1/1/2025 को उम्मीदवार की उम्र 18 से 23 के बीच में होनी चाहिए। मतलब जब आपकी एज की गणना कब से की जाएगी, 1 जनवरी 2025 से, और यहां पर उम्र की गणना 18 से 23 वर्ष के बीच आपकी होनी चाहिए। इसका मतलब यह है कि उम्मीदवार का जन्म 2 जनवरी 2002 से पहले और इसके बाद में तो 1/1/2007 के बाद नहीं होना चाहिए। मतलब इस बीच अगर आप जो भी कैंडिडेट है वो फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। अब यहां पर मैं आपको थोड़ा डिटेल से और समझा देता हूं। यहां पर आप देख सकते हैं मतलब कौन कौन फॉर्म को अप्लाई कर सकता है। तो यहां पर अगर आप यूआर और EWS category से अगर बिलोंग करते हैं तो आपकी एज 18 से 23 के बीच में होनी चाहिए, ठीक है। और अगर आप OBC से है तो 18 से 26 आपकी एज होनी चाहिए। अगर आप SC ST से है तो 18 से लेकर 28 तक आपका एज होना चाहिए। एज की गणना कब से की जाएगी, 1 जनवरी 2025 से, 99% चांस है, ठीक है। तो ये चीज आपको ध्यान में रखना है। एज यहां पर आप देख सकते हैं कि 2/1/2002 से पहले और यहां पर एक देख सकते हैं 1/1/2007 के बाद वाले कैंडिडेट इसको अप्लाई नहीं कर पाएंगे, ठीक है। इस बीच जो भी कैंडिडेट है वो फॉर्म को भर सकता है। अब यहां पर फ्रेंड्स मैं आपको बता देता हूं आपको अपना एज की गणना किस प्रकार करना है। तो यहां पर सबसे पहले खुद से आपको कैसे एज की गणना करना है, तो यहां पर आप देख सकते हैं एज कैलकुलेटर नाम से आपका एक एप्लीकेशन आता है, ये प्ले स्टोर के ऊपर आपको मिल जाएगा। वहां पर आपको क्या करना है सारी प्रोसेस इस वीडियो के अंदर मैं आपको समझाने वाला हूं, तो ध्यान से देखिएगा। तो फ्रेंड्स आपको प्ले स्टोर के अंदर सर्च करना है एज कैलकुलेटर। तो यहां पर इस प्रकार की एप्लीकेशन आएगी, इसको आपको क्लिक कर देना है और यहां पर आपको क्या करना है, इसको ओपन कर लेना है, ठीक है। डाउनलोड करके इसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद में यहां पर जो एज कैलकुलेटर लिखा होगा इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। फ्रेंड्स क्लिक करने के बाद में इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने आएगा। अब यहां पर आपको क्या करना है ध्यान से देखना है। यहां पर सबसे पहले टुडे डेट, यहां पर आपको क्या करना है, यहां पर आपको डेट चेंज कर लेना है। यहां पर करना है 1/1/2025, ठीक है, इस प्रकार कर लेना है। इसके बाद में इसके बाद में आपको जो अपना डेट ऑफ बर्थ होता है वो यहाँ पर फिल करना है। जैसे मैं आपको बता देता हूं, जैसे 1/7/1998, ये मान लीजिए कोई डेट है, ठीक है, और ये अपना एज जानना चाहता है कि मैं इसको फॉर्म को अप्लाई कर पाऊंगा या नहीं कर पाऊंगा। तो यहां पर क्या करना है, सबसे पहले आपको जो एज की गणना जिस डेट से की जाती है वो ऊपर डाल देना है। इसके बाद में आपको नीचे अपना डेट ऑफ बर्थ डालना है, ठीक है, और बाद में आपको कैलकुलेट के बटन के ऊपर क्लिक करना है, ठीक है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करोगे यहाँ पर नीचे लिखा होगा कि आपकी एज ये है, मतलब आप 26 साल के हैं। जैसे मैंने अभी एक कैंडिडेट का चेक किया है तो उसका एज कितना है, 26 साल और 6 मंथ। मान लीजिए अगर ये एससी कैटेगरी से है तो ये फॉर्म को अप्लाई कर सकता है, क्योंकि एससी एसटी के अंदर 18 से 28 साल तक आपकी एज की गणना की जाती है, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं। इसके बाद में अगर ओबीसी से है तो यहाँ पर 26 साल एज की गणना होती होगी, मतलब 18 से 26 साल वाले फॉर्म को भर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर 6 मंथ ऊपर है तो ये बंदा ओबीसी वाला बंदा ये फॉर्म को अप्लाई नहीं कर पाएगा। अगर यूआर से है तो यूआर में 23 साल मांगा जाता है, तो ये 23 साल वाला भी इस फॉर्म को अप्लाई नहीं कर पाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार आप अपना खुद से अपना एज का गणना कर सकते हैं, ठीक है। सबसे पहले आपको यहाँ पर जो जिस डेट से एज की गणना की जाती है, यानी कि 1/1/2025, ठीक है, इसको ऊपर डालना है, नीचे आपको अपना डेट ऑफ बर्थ डालना है। इसके बाद में यहाँ पर कैलकुलेट के बटन के ऊपर क्लिक करना है, जो भी आपकी उम्र होगी वो यहाँ पर आपको पता चल जाएगी, ठीक है। तो मैंने आपको यहाँ पर बता दिया कि SC ST यहाँ पर 18 से 28 साल, ओबीसी 18 से 26 साल और एस यहाँ पर यूआर EWS 18 से लेकर 23 साल आपकी एज होती है, ठीक है। तो यहाँ पर आप अपने आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, आपको पता चल गया होगा कि किस प्रकार एज की गणना की जाती है, ठीक है। तो आप खुद से चेक कर सकते हैं। इस एप्लीकेशन का लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां से जाके आप इसको डाउनलोड कीजिए और अपना खुद से एज चेक कीजिए, ठीक है फ्रेंड्स। तो कैसा लगा आपको वीडियो कमेंट बॉक्स में बताना है। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।